पूर्व एड़ोकेट कमिशनर अजय मिस्र ने सिविल कोट में स्वपी दो पेज की रिपोर्ट, बताया बहुत से मिले साक्ष ग्यानवापी मस्जिद में हुए सर्वे की पहली रिपोर्ट बुद्वार को सिविल जज की अदालत में हटाए गए एडवोकेट कमिशनर अजय कुमार मिस्र ने सौप दी है रिपोर्ट दो प्रष्ट की है आपको बता देंगी सर्वे रिपोर्ट को लेकर बताया की मिले बहुत से साक्ष उनका आवाजन को स्विकार किया सो मौर्ट के लिए सखित कर दिया है नई आजय मिस्रा जी बहुत ही नहायत सरीफ आदमी और बहुत ही सम्वेदन सहील आदमी दिया वादी और प्रतिवादी दोनों की भावनाओं का आधर करते थे और यह एक साजिस के तद उनको उठाया कल अजय मिस्रा का सबूर हुआ आज मानि विशाल सिंजी का रिपोर्ट हुआ और विशाल सिंजी का रिपोर्ट और आप्लीकर्सन देने पर सब लोग ले चुके हैं तेखिए ओसी बैरिश्टर है वो धिमान है सम्विधान के सग्ये हैं मैं उनके भावनाओं को क्या कहूं मैं इतना ही कहाना है कि मानी नियाल है कि कमसव.खेशन अने तक रूत प्रतिवादी क्वक्स कह Japan नहीं घुठ ऑने आ केवाल रिपोर्ट में आगा सारांस आप अब देखें बहुत चीजें बहुत चीज सब लोग जान रहे हैं आप इतने देर से बैठें साथ समझ भी गए होंगे मैं काफी देर से बोल रहा हूं इसलिए मैं सोत रहा हूं कि आपको शार्त महीं बता दूं अगर विसेज कहेंग पनी हूँ मिलान कराया तो मैं जखा जाएंगा आगी की जो कारवाई से तो मैं कभी आसो तुस नहीं था क्योंकि कारवाई का आंस तो मैं रहा ही हूं तो मुझे जो है परसनलल चबी बनाने के लिए आ जो है गंदी राजनीद करके जो है गंदा आरोप लगा के हमको हटा दिए गया ये बहुत ही तुछी चीज इसको मैं कभी नहीं सकता आरोप भी नहीं लगा सकता किने कुश्य क्यों कि कारवाई तो बहुत ही अच्छे ठंक से हुई है कारवाई भी पर तो कोई आरोफ है इस पर मैं कोई आपत्ते भी नहीं कर सकता आ व्याद्र Hansi यह आप बताईये सूर, इतना दिन से आप युप से मेटिया में हैं, क्या जो उन्होंने किया गलत फ्यמा Prague का एक भी perception छोड़ा है? कहीं से भी आपको लगताएज्ञ आपको टारी मुझे गलत फ्यारीमी यजो एक अंद्ञाभ यिखती रहेगा, वो झाल